हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज हम आपको calcium Sandoz इंजेक्शन के बारे में बताने जा रहे हैं। यह calcium Sandoz इंजेक्शन क्या काम में आता है, कब इसको लगाया जाता है, कौन कौन इसको लगा जा लगा सकते हैं, इसके बारे में पूरा जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि आप वीडियो देखने के बाद में इससे सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद में वीडियो को पूरा देखें, जिससे इसके बारे में पूरी जानकारी आप लोगों को मिल सके। अब देखिए वीडियो पूरा। फ्रेंड्स, आज हम आपको Calcium Sandoz इंजेक्शन के बारे में बताने जा रहे हैं। यह Calcium Sandoz इंजेक्शन में दो साल्ट्स यानी दो कंटेन इसमें मिले हुए हैं। Calcium gluconate 50 milligram, calcium lactobionate 80.7 milligram इसमें मिला हुआ है और इस कैल्शियम एलिमेंट्स भी इसमें 9 मिलीग्राम मिला हुआ है और क्वांटिटी सफिशिएंट के लिए कुछ वाटर भी इसमें मिलाया जाता है। और फ्रेंड्स, हम आपको यह बता दें कि इसके इसे इस इंजेक्शन को पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर से ज़्यादा में नहीं रखा जाता है और यह नोवार्टिस इंडिया लिमिटेड कंपनी का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। अब फ्रेंड्स, हम आपको बता देते हैं कि यह इंजेक्शन इस तरह की वायल में टेन एम एल की वायल टेन एम एल के इम्पुल्स में आता है, जो टेन एम एल की सिरिंज में लगाया जाता है। टेन एम एल की सिरिंज में भर के इसे इंट्रावेनस, जैसे कि इस इंजेक्शन पे भी लिखा हुआ है कि इंट्रावेनस और इंट्रामसल्स दोनों तरीके से लगा सकते हैं। ज़्यादातर इसे इंट्रावेनस में ही लगाया जाता है, क्योंकि मसल्स में टेन एम एल लगाना बहुत ही मुश्किल होता है, इसलिए when when में ही इस इंजेक्शन को इंजेक्ट किया जाता है। अगर बात करें फ्रेंड्स इस इंजेक्शन को यानी Calcium Sandoz इंजेक्शन को क्यों लगाते हैं, तो वह फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि Calcium Sandoz का इंजेक्शन कैल्शियम की डेफिशिएंसी होने पे लगाते हैं। यानी जिन पेशेंट में, जिन बुजुर्गों में ज़्यादातर कैल्शियम की प्रॉब्लम रहती है, बच्चों में भी कैल्शियम की दिक्कत रहती है, और जो आर्मी की तैयारी करते हैं, जो दौड़ते हैं, ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं, उन्हें भी Calcium Sandoz का इंजेक्शन लगाया जाता है। यानी इस इंजेक्शन को लगाने से बोन की स्ट्रेंथ यानी बोन की ग्रोथ बढ़ती है और बोल बोन में जो दर्द होता है, यानी दौड़ने पे या फिर किसी पेशेंट के कैल्शियम की कमी की वजह से हड्डियों में जो दर्द होता है, उसके लिए यह Calcium Sandoz इंजेक्शन लगाया जाता है। यह calcium Sandoz injection friends health care professional या फिर नर्सिंग स्टाफ या डॉक्टर की सजेशन के ही अकॉर्डिंग आप ले और मेडिकल स्टाफ द्वारा ही इस इंजेक्शन को इंजेक्ट करवाएं हैं, क्योंकि इस इंजेक्शन को लेने से कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं और अगर किसी पेशेंट पे एलर्जी हो रही हो तो वह अपने डॉक्टर को बता दें, जिससे इसके साइड इफ़ेक्ट से बचा जा सकते हैं। Calcium Sandoz इंजेक्शन का डोज है वो फ्रेंड एक इंजेक्शन लगाया जाता है, यानी कैल्शियम सप्लीमेंट की ज़रूरत होती है। कैल्शियम की जिन पेशेंट को ज़रूरत होती है उस अकॉर्डिंग इसकी डोज का कैलकुलेटर कैलकुलेट डॉक्टर ही करता है। अतः आप डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग ही यह calcium Sandoz का इंजेक्शन लगवाएं। खुद से यह इंजेक्शन नहीं लगवाएं, नहीं तो बहुत ही हानि हो सकती है। और यह इंजेक्शन नर्व में ज़्यादा लगाया जाता है, यानी नसों में ही लगाने का इंजेक्शन होता है, क्योंकि मसल्स में यह इंजेक्शन टेन एम एल का इंजेक्शन लगाना मुश्किल होता है। और फ्रेंड्स इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो फ्रेंड्स इस इंजेक्शन को लगाने से बॉडी में रेडनेस, स्वेलिंग, दर्द आना और चक्कर जैसी समस्याओं का समस्या हो सकती है। अगर आप फ्रेंड्स हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, जिससे हम ऐसी ही मेडिसिन के बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे सके और हमारा हौसला बढ़ता रहे। और अपने फ्रेंड्स को इस इंजेक्शन के बारे में, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताना नहीं भूले, जिससे उनको यह आप उनको शेयर कर दे, जिससे उन्हें इस इंजेक्शन के बारे में पता लग सके। धन्यवाद फ्रेंड्स। स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत।